प्रियंका गांधी जी कि पंजाब की पहले आम सभा के अंदर में उनसे निवेदन करना चाहता हूँ कि आप सब लोगों को संबोडित करें प्रियंका गांधी जी मेरी प्यारी बैनों और प्यारे भाईयों आपका सभा में बहुत बहुत स्वागत कैप्टन अमरिंदर सिंग जी श्री नवजोग सिदू जी श्री राजा बारिंग जी श्री मती आशा कुमारी जी श्री मनप्रीत बादल जी श्री विजेंदर सिंगला जी श्री राना सोडी जी श्री गुर्प्रीत कंगर जी श्री हरीश चौबरी जी श्री लाल सिंग जी श्री राइंदर सिंग जी आप सब का भी इस सभा में बहुत बहुत स्वागत तो बेनों और भाईयों सबसे पहले तो बोले इफ्ञान यार यहां आकर मुझे बहुत खुशी हुई मेरा करवाला पंजाबी है हर मुझे बता सामना उन्हाने मुस्कुरांदे वे किता मैं पंजाब जब पंजाबियारी धर्ती ते पंजाबी कौम नो सलाम कर दिया पंजाबी कौम हर मुझे लड़ा सामना डटके कर दिया ते सदा खुश रहके चरदी कलाविच देंदी है अब मैंने अपनी पंजाबी शुआफ कर दी पूरा भासन इंदी में दूँगी सुना है कल प्रदान मंत्री जी आये थे और सुना है कि इसी मैदान में उनकी मीटिंग लगी और ये भी सुना कि उनके जूटों के सिलसिला के सिलसिले का जवाब भटिंडा के आसमानों ने दे दिया क्योंकि चाहे अंभी हो तुफान हो चाहे मौसम क्लावडी हो लेकिन इनकी सच्चाई अब देश की जनता के रेडार पर आचुकी है आपके सामने तमाम प्रचार करते हैं जूट कहते हैं बड़ी बड़ी बाते करते हैं बड़े बड़े वादे करते हैं अगर आप इनका प्रचार सुने और माने आपको लगेगा कि इस देश में सतर सालों से कोई विकास नहीं हुआ कि सिरफ पाज सालों में सारा विकास हो चुपा लेकिन आप भटिंडा के वासी हैं भटिंडा सबसे बड़ा मिसाल है कि सतर सालों में इस देश का कितना विकास हुआ यह उद्योगों का केंड्र है फर्टिलाइजर, सिमेन, हर्मल पावर, टेक्स्टाइल का केंडर है कपास और गेहूं की सबसे बड़ी मार्किट है दूद उच्पादन का केंडर है आर्मी की कंटून्वेंट है यहां और यह सारा विकास इन से पहले हुआ शायद इनका खुद का रेडार सबसे पहले अपने वचनों पे होना चाहिए 2014 में इन्होंने आप से कहा कि 15 लाख रुपे आपके खातों में डालेंगे किसी के खाते में 15 लाख रुपे आए आए? नहीं आए कहा था कि किसानों की आए दुगनी होगी कहा था कि महंगाई को घटाएंगे क्या महंगाई घटी? आपको कहा था कि नौ जवानों के लिए हर साल 2 क्रोर रोजगार बनाए जाएंगे क्या बने? नहीं बने? बैनोर भाईयों, इनके शासन में 5 क्रोर रोजगार घटे इनकी नोट बंदी की एक नीती से 50 लाख रोजगार घटे इनके शासन में 24 लाख सरकारी रोजगार खाली पड़े हैं ना आपको 15 लाख रुपे मिले, ना किसानों की आम बनी दबनी हुई, ना किसी के लिए रोजगार बना बलकि देश भर में गूंते हुए जो किसान मुझ से मिलता है, वो पीरा में दूब रहा होता है आज कर्स की वजह से 12 लाख रकिसानों ने आत्महत्या की हैं इनके शासन में 12 लाख रकिसानों ने आत्महत्या की, किसान को उपज का दान नहीं मिला, किसान को वीज और खाट समय पे नहीं मिली देश भर से जब किसान पैदल दिली आया हजारों की तादाद में पंजाब के किसान आए उत्तर प्रदेश के आए महराश्ट के आए मध्य प्रदेश के आए राजिस्थान के आए और उन्होंने सिर्फ एक चीज़ मंगी कि प्रदान मंतरी महोदय अपने आलीशान बंगले से निकल कर पाँच मिनत का समय उन्हें दे देते ताकि उनकी समस्याओं की सुनवाई होती लेकिन प्रदान मंतरी जी इतने व्यस्थ है कि हजारों की तादाद में जो किसान अपने पाँपे छाले बनाकर पैदा लाए उनसे मिनने के लिए पर प्रदान मंतरी जी ने पांच मिनट का समय नहीं निकाला प्रदान मंतरी जी अमेरिका घूमाएं वहाँ ओबामा जी से गले लग गए जापान चले गए धोल बजाए वहां अफ्रीका गए यॉरोप गए जिस देश का नाम लीजिए चीन गए पाकिस्तान भी गए पाकिस्तान में बिर्यानी भी खा के आए लेकिन अपने ही सांसदिय चेतर में वारा नसी में एक भी गरीब परिवार एक भी किसान के घर नहीं गए एक भी किसान से हाल चाल नहीं पूछी यह नहीं पूछा कि आप से कर रहे हैं नोट बंदी से इन्होंने आपको परिशान किया आप से कहा कि आप अपनी देश भत्ती दिखाईए और दुनिया भर का काला धन देश में वापिस आ जाएगा सच्चाई क्या हुई एक भी रुप्या वापिस नहीं आया आप परिशान हुए आपके साथ कतारों में एक भी भाजब्पा का नेता नहीं खड़ा हुआ एक भी अमीर उद्यूप पति खड़ा नहीं हुआ सिरवे Cryi क्न Strategic अधिक वह जब्रहुए आपके साथ कंदे मिले कर आपकी मुसीबतों में आपके साथ खड़ा रहा तब भाजब्पा के नेताओं ने उनका मजा जब पूरा पंजाब आजादी की लड़ाई लड़ रहा था तो इनके RSS के लोग अंग्रेजों की चमचा गिरी कर रहे थी। कभी लड़े नहीं आजादी की लड़ाई में पंजाब ना हिंदू ना मुसल्मान है। पंजाब जिये गुरूओं के नाम है। आपकी जो धर्ती है वो हमेशा गुरूओं के नाम जी है। अगर गुरू गरंद साहब को पंजाब से जुदा किया तो पंजाब की आत्मा चली जाएगी। इन्ही के साथियों ने अपने राजनेतिक लाब के लिए अपने वोटों को बटोरने के लिए गुरू गरंद साहब का निरादर किया। आपने खुद ये देखा बाबा नानक ने तेरा तेरा तोला सर्बत का भला बोला और इन्होंने अपने साथियों के साथ सिर्फ मेरा मेरा बोला। जो सरकार इस लोग तंतर में जनता के लिए होनी चाहिए उस सरकार को इन्होंने तमाम माफियाओं को सौप दिया भू माफिया, रेट माफिया, शराब माफिया और ट्रांसपोर्ट माफिया को सौपा इनके शासंकाल में जनता की आवाज नहीं सुनी गई जनता की तीरी दर्ब तीरी बरबाद हुई है आपको नकारा गया देश के किसान को पंजाब के किसान को नकारा गया और नकारते वक्त, आपको दबाते वक्त, आपको परिशान करते वक्त हमेशा इनका जूटा प्रचार चलता रहा आज भी आप TV दिखेंगे या अखबार कोलेंगे तो इनके चेहरे दिखेंगे गड़ी बड़ी बाते दिखेंगे आपको कभी कहते हैं कि बजली की बिल पे तلवार मारी तो कभी कहते हैं कि कोई और बड़ी उफलबडी कर ली बहुत विकास कर लिया किसान बहुत खुशाल हो गया लेकिन सरासर जूट कहते हैं आज अगर पंजाब चिट्टा के वज़े से तरप रहा है तो ये इन्हीं की सरकारों की बदौलत है मेरे भाई राहु गांदी जी ने ये मुद्दा तब उठाया जब किसी और की हिम्मत नहीं थी इस मुद्दे को उठाने की जब वो पंजाब आए और उन्होंने ये बात कही तो इन्होंने तमाम उनके बारे में खलब चीजे बोली लेकिन राहु जी ने सच्चाई कही थी क्योंकि राहुल जी की राजनीती और कॉंग्रिस की राजनीती सचाई की राजनीती है आपको गुमराफ करने की राजनीती नहीं है अगर कोई समस्या है आपके प्रदेश में तो उसको उखाडने की राजनीती है उसको छिपाने की राजनीती नहीं है इसलिए इस चुनाओं के लिए आप बहुत ध्यान से बहुत जिम्मेदारी से सोचिए कौन सी पार्टी आपके सामने कैसा संदेश लाती है कौन सी पार्टी आपके सामने कौन सी घोशना कर रही है जो नेता आपके सामने मंच पे बैठे है चाए मैं हूँ, चाए अमरिंदर सिंग जी हूँ, सिद्दू जी हूँ, कोई भी नेता जो आपके सामने मंच में बैठा है, हम सब को बनाने वाले आप हैं सचाई ये है, सचाई ये है कि लोग तंत्र में आपकी शक्ती सबसे बड़ी शक्ती है लोग तंत्र में भारत देश में किसी भी नेता से बड़ाव, किसी भी नेता से महत्वपून, किसी भी नेता से मजबूत जनता है और इसी को लोग तंत्र कहते हैं, लोग तंत्र का मतलब है आपकी शक्ती आपके हातों में रहनी चाहिए लोक कंत्र का मतलब है कि आपको गुमराह करके, जूटे प्रचार करके, आपको तबाह करके, आपके प्रदेश को मफ्याओं को सौपके, कोई आगे नहीं भरना चाहिए आपको सबक सिखाना चाहिए नहीं, कि आप सचाई को देख रहे हैं, आप जागरुक बन गए हैं, आप अपनी भलाई चाहते हैं, और आप हम सब नेताओं को सिखाईए, आप सब नेताओं से पूछिए, कि आपके लिए क्या करने जा रहे हैं, आपके सामने आकर, तमाम धन मंत्री नहों, वो आपको बताए, कि आपके लिए क्या किया है उसने, और क्या करने जा रहा है, यही सच्ची राजनीती है, और इसलिए मैं आपको बतना चाहती हूं, कि कॉंग्रेस पार्टी ने इस जुनाव में एक ऐसा घोशना पत्र बनाया है, जिसके लिए राहु जी ने उन से कहा, कि मैं आपकी आवाज महीं मानता हूं, मैं जानना चाहता हूं कि जनता की क्या आवाज है, कि सानों से मिलिए, उन से पूछिए, कि उनको क्या चाहिए, हम उनके लिए क्या कर सकते हैं, नौजवानों से मिलिए, नौजवानों से पूछिए, हम आपके लि यह हम क्या कर सकते हैं तो एक साल के कारी के बार देश भर में जन जन से चर्चा करने के बार कॉंग्रिस ने एक घोशना पत्र निकाला है उस घोशना पत्र में कॉंग्रिस ने कहा है कि हर गरीब परिवार को 72,000 रुटैस साल आना सरकार देगी जब यह योजना बनाई गई तो राहुल जी ने पूर्वित मंत्रियों से कहा कि देखिए जनता को बहुत जूट बोला गया है पाँच सालों से जनता परिशान है जनता को वादा किया था भाज़ अपाने कि 15,000,000 रुपे उनके खातों में जाएंगे वो वादा खोकला निकला मैं कोई खोकला वादा नहीं करना चाहता उन्होंने कहा आप जाच करिये असलियत क्या है सच्चाई क्या है सरकार अगर गरीब परिवारों को पैसा देना चाहे तो कितने पैसे दे सकती है तो वृत मंत्रियों ने पूरी तरे से जाच की और उन्होंने कहा कि अगर सरकार गरीबों को पैसा देना चाहे तो 72,000 रुपै साल आना दे सकती है जब ये ग्योजना की कॉंग्रेस में तब भाजबपा के बड़े बड़े नेताओं ने क्या कहा ये भी सुन लीजिए उन्होंने कहा कि देश में इस ग्योजना के लिए पैसे नहीं है अर्थ व्यवस्ता में पैसे नहीं है राहुल जी ने उनसे पूछा अगर गरीबों और किसानों के लिए पैसे नहीं है तो बताईए आपने बड़े बड़े ओड्योजना के पाथ सौपचास हजार क्रोर रुपै इन पाथ सालों में कैसे बक्स दिये कैसे कर्द माफ किये कोई जवाब नहीं आता बेंओं और भाईयों क्योंकि कोई जवाब नहीं है ये सरकार सिर्फ बड़े बड़े ओड्योग पतियों के लिए चलाई गई है आपको मालूम है कि आपकी जो किसान दीमा ली जाती है हर महीने आप से उस किसान दीमा से बड़े बड़े उद्योग पतियों के दस हजार क्रोर रुपै का फाइदा हुआ है दस हजार क्रोर रुपै का फाइदा आपकी किसान दीमा से बड़े बड़े उद्योग पतियों का हुआ और जब आप पत्ती आई जब आपके खेतों का नुकसान हुआ सब आपने कभी ये भीमा के पैसे नहीं देखे यही असलियत है इस सरकार की जब कॉंग्रेस पार्टी ने कहा कि किसानों के कर्द माफ किये जाएंगे तब भी उन्होंने कहा कि पैसे नहीं है इसके लिए मज़ा कुराया लेकिन आपने खुद अपने प्रदेश में देखा है और जहां हमारी सरकारे आई मध्यप्रदेश, चतिजगर और राजस्तान में आपने खुद देखा कि मात्र तीन दिनों में कर्द माफ होने शुरू हुए जैसे गरीब परिवारों के लिए कॉंग्रेस पार्टी ने नियाए की योजना बनाई है जिसके तहेत आपको 72,000 रुपे सालाना मिलेंग उसी तरह से नौजवानों के लिए भी कई योजना हैं नौजवानों के रोजगार के लिए सबसे पहले कॉंग्रेस ने घोशित किया है कि जो 24,000,000 सरकारी रोजगार खाली पड़े हैं उन्हें एक साल के अंदर अगले साल के मार्च के महीने तक भरवाया जाएगा कॉंग्रेस पार्टी ने ये भी गोशना की है कि दस लाख ग्रामी इंस्टर पे रोजगार बनाए जाएंगे और ये भी गोशना की है कि अगर कोई नौजवान अपना कारोबार शुरू करना चाहे तो तीन सालों के लिए कोई بھی परमिट और कोई भी परमिशन की ज़रूरत नहीं होगी की सरकार उस नौजवान को पूरी तरह से मद्बूत बनाएगी की अगर उस नौजवान के कारोबार से रोजगार बने तो जितने रोजगार बनेंगे, उतने उतना ही कम टैक्स उस कारोबार पर लगाया जाएगा जो छोटे उद्योगपती और दुकानदार GST से तरस्ट और परिशान है उनके लिए कांग्रिस ने खास क्या गोशना की है कि GST को सरल बनाया जाएगा एक ही सरल टैक्स होगी आज सिती ये है कि किसी भी दुकानदार से पूछे तो वो कहेंगे कि अगर एक चीज एक वस्तर भी बेचना पड़े तो उसकी कड़ाई की अलग GST, उसके धागे की अलग GST, उसके रंग की अलग GST उसकी सिलाई की अलग GST और उसके कपड़े की अलग GST लगती है इस उलजन और इस परिशानी से तमाम कारोबार बंद हुए हैं तमाम दुकाने बंद हुए हैं नोट बंदी और GST से जिस तरह आपके पाउपर कुलहडी मारी उस तरह किसी सरकार ने आपको परिशान नहीं किया होगा इसलिए कॉंग्रिस इस परिशानी को समझते हुए और पहचानते हुए आपको मजबूत बनाना चाहती है और एक सलन GST बनाना चाहती है मेरी बैनों के लिए 33% आरक्षन संसद में होगा इसके जरिये जो हमारी समझ आएं है जो महिलाओं की आवाज है वो संसद में ठीक तरे से उठेगी बच्चों की शिक्षा के लिए बारवी तक सरकारी पाथशालाओं में मुफ्त शिक्षा मिलेगी और हस्पतालों में, सरकारी हस्पतालों में, जाँच और चिकित्सा मुफ्त में मिलेगी ऐसी तमाम योजनाएं हैं, किसान भाईयों और बेहनों के लिए भी, एक अलग बजट बनेगी इस अलग बजट के द्वारा आपको हर साल ये बताया जाएगा कि आपके लिए कितना खर्चा जाएगा, कौनसी योजनाओं में जाएगा, किस तरह से सरकार उन योजनाओं को सफल बनाएगी हर डिस्ट्रिक्ट में फूट पाक बनाने की उमीद है हमारी ताकि आपकी उपज सीधी देश की बाजारों से जुड जाएगी ताकि आपको आपकी उपज का दाम अपने ही क्षेत्र में मिले इस तरह से तमाम योजनाओं हैं जो हमारे घोशना पत्र में है और मैं आपसे आग्रे करना चाहती हूँ कि आप घोशना पत्र को पढ़िए क्योंकि ये चुनाओं जो हैं बहुत महत्वपूर्ण है ये हमारे देश को बचाने का चुनाओ है हमारे लोक कंत्र को बचाने का चुनाओ है एक ऐसी सरकार को शिकस्त देने का चुनाओ है जिसने आपकी आवाज सिर्फ सुनी नहीं लेकिन आपकी आवाज को दबाने की कोशिश की है अपने आपको देश भक्त कहके तमाम देश वासियों को देश द्रोही कहते हैं मैं उत्तर प्रदेश में एक अध्यापिका से मिली जो अपने वेतन के लिए प्रदर्शन करने गई और उसको पीता गया जेल में डाला गया और उन पर देश द्रोही का कानून लगाया गया क्योंकि अपने अधिकारों की मांग करने की हिम्मत हुई उनमे ये लोगतंत्र है बेहनों और भाईयों आपके अधिकार आपकी शक्ती है आपके अधिकार आपकी हिम्मत है आपको दबाने की हिम्मत किसी भी सरकार में नहीं होनी चाहिए और ये सबक मैं जानती हूँ कि इस चुनाओं में आप भाजपा और उनके सयोग्यों को पूरी तर्य से सिखाने वाले हैं राजा वारिंग जी यूज कॉंग्रेस में होते थे जहां उन्होंने बहुत प्रगती शील कारिक किये एक मजबूत उमीद्वार हैं एक सचे राज देता हैं जो आपके लिए दिन ग्राप एक करके आपके प्रती समर्पित रहेंगे इनके हाथ मजबूत करके कॉंग्रेस पार्टी को एक बार फिर केंडर में स्थापित करके आप अपने भविश्यों को मजबूत बनाएंगे आप अपने देश अपने प्रदेश को और भी मजबूत बनाएंगे अपने बच्चों के अपनी अगली पीरी के लिए इस चुनाव में आप अपना वोट दीजिए जो पीरियां बरबाद हुई हैं उन पीरियों को बचाने के लिए आगे वाली पीरियों को मजबूत बनाने के लिए अपना वोट दीजिए कॉंग्रेस पार्टी को भारी से भारी वहुमत से जिता कर देश और पंजाब को एक बार फिर उसी रास्ते पे लाईे जिस रास्ते से आपका पूरी तरह से विकास हो आप सब को बहुत बहुत भनेवाद जैन